तो जैसा कि आपको पता है कल शाम से एक नूट शर्वालू कर रहे हैं इसमें क्या बात है इसमें क्या लिखा हुआ है और इसमें कौन सा डेटा है तो हमें यह समझने की जूरत है आप प्लीज इस पर एक वीडियो बनाईए तो परसनली मुझे भी कैंडिडियो कॉल कर रहे बोल रहे थे तो इस color बनाये और इसके बगएर वी दो चनुरफीर शच्भिन साथ लगे रहे आप उस वीदियो के साथ लगे रहे और इस चनल को सब्सक्राइब से पहले A alphabet से लेकर C alphabet तक होगा type test उसके बाद D से लेकर F तक S A F से लेकर J तक तो वो सारे four tiers में हो गए थे वो सारे test साब को four tiers में हो गए थे लबगत तीन मन था आपका चल गया था चल रहा था वो typing test तो उसमें जो पहला था सबसे पहला जब A value को बुलाया गया था उसमें थे total 8,410 candidates आप यहां पर देख भी सकते हैं 8,410 candidates उसके बाद उसके बाद आपको जो second serial निकला था for example A के alphabet जब हो गए थे खातम उसके बाद B का निकला था उस time थे total 21,589 21,589 यहां पर आप देख सकते हैं 21,589 उसके बाद उसके बाद जब third list निकला था M value का तो उस time थे total 4,000,4,054 सिर्फ M value का ही था उस time 4,054 और जो last वाली notes थे थी 37,484 यहां पर आप देख सकते हैं 37,484 उसके बाद कुछ बच्चे शायद बरफ की वज़स से उनका नहीं हो पाया था तो उनको फिर अलग से रखा गया वो total थे 91 उनको फिर अलग से लिया गया total हो रहे थे 77,000 around तो लेकिन इस notes की credibility क्या है यह कितनी सच है, कितनी जूट है कल जब मैंने Google से download किया वो list, typing वाला list fourth ही मैंने download किया था Google से तो उस पर भी exactly 37,484 candidates थे तो यह आप समझें कि यह बिल्कुल सही notes है अब यह मुझे पता नहीं इसकी source से लाई कहां से JKSB वालो से नोने लेकिन यह बिल्कुल accurate इस पर data है उसके बाद मैंने तीसरी notes भी download की थी वो जो JKSB वालो ने निकाली थी वो website पर भी available है तो वहां पर भी accurate 4054 है यहां पर भी 4054 है तो अब आपको इसमें समझना क्या है सबसे पहली बात जो important है वो यह है कि notification 4 में आप देख सकते हैं total candidates थे 36,252 जिनने apply किया था notification 4 में और उसमें सिर्फ 6,525 बचों ने qualify किया यह .36, .62 क्या है इन्होंने ratio निकाला इसका इसमें आप confuse ना हो जाए कि 6,525.36 बचे कहां से होंगे 6,525 आप मान के चल सकते हैं qualify हो गए थे notification 4 में तो notification 5 में कितने हो गए थे qualify total 5,509 यहां पर आप देख सकते हैं इसी तरीके से notification 6 of 2020 में हो गए थे 4,103 इसी तरीके से 7 में हो गए थे 4,266 और इसी तरीके से जिसमें सबसे ज्यादा vacancies है सबसे ज्यादा notification 2 of 2021 इसमें total 29,000 बच्चों ने किया था और 5,000 ही को qualify हो गए था तो इसमें आप मान के चल सकते हैं 5,000 का ही competition है 5,230 का competition है ना कि 14,000 वाला competition इसी तरीके से जो last वाली notes थी 38,344 लोगों ने इसमें apply किया था और सिर्फ 6,901 को ही qualify हो गया type test इस notification में तो यहाँ पर आपको एक बात समझाएगी कि पूरी notifications में हर एक साथों के 7 notifications में जो apply करने वाले हैं वो है total 4,266 से कम क्योंकि इसमें तो 7 में सिर्फ 4,000 ही नहीं किया है तो अगर हम बोलेंगे कि 10,000 ने सारी notifications में apply किया तो वो तो nonsense है फिर तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं 4,266 बच्चों से कम-कम आप मान के चल सकते हैं 3,500 ही ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने हर एक notification में apply किया हुआ है तो सबसे पहले मैं cut-off की बात करूँगा यहाँ पर सबसे कम cut-off होने जा रहा है आपकी जो notification 2 of 2021 है याद रखना इस notification का cut-off आपका सबसे कम हो जाएगा even 60s में 60 to 70 के unrun risk का cut-off हो जाएगा बहुत ही कम और category volume में से सबसे कम competition यहाँ पर आप देख सकते है notification 2 of 2021 क्योंकि इसमें GAD भी नहीं है क्योंकि GAD department को ज्यादा लड़के prefer करते है तो यहाँ पर आप मान के चल सकते है 2002 of 2021 में cut-off हो जाएगा 60s में उसके बाद है notification 7 of 2020 इसमें है total 4,266 इसमें भी आप मान के चल सकते है 50s, 60s में category वालो के लिए cut-off हो जाएगा और open merit के लिए 60 above 60 above हम मान के चल सकते है 65 around SE फिर आप अगर किसी का shift ज्यादा easy आ रहा है वो 2-3 point उसको compensate खुद भी कर सकता है इसी तरीके से notification 6 of 2020 इसको भी बच्चे prefer नहीं करेंगे ज्यादा toppers तो करेंगे prefer GAD को या अपने district को prefer करेंगे तो यहाँ पर भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर भी 50s, 60s में ही cut-off होने वाली है तो अब बिल्कुल ना गबराए हाँ यहाँ पर last चुन notification है 6,901 इसमें cut-off हाई होने के chance है क्योंकि इसमें GAD भी आता है और इसमें सबसे ज्यादा बच्चुने अब qualify किया है 6,901 ने qualify किया है तो अब मान के चल सकते हैं GAD का cut-off 75 हो जाएगा और कही कही पे किसी shift में 80 के around भी हो सकता है 78, 79, 80 भी हो सकता है इस notification का cut-off जो notification 3 of 2021 है और जो पहली है 4 of 2020 इसमें भी 70 प्लस ही जाने वाली है cut-off क्योंकि ये तो इसमें भी almost half 50% बच्चुने ही qualify किया है तो आप मान के चल सकते हैं 2 notifications यहाँ पर 3 notifications जिनमें कम बच्चुने qualify किया है और उनमें GAD भी नहीं है आप मान के चल सकते हैं इन notifications का 50s और 60s में cut-off रहने वाली है तो जिसको भी 40 प्लस है अगर category वाला है तो वो भी hopeful रहे और जिसको category नहीं है 55 प्लस वाला जो भी बंदा होगा जिसको category नहीं है वो भी hopeful रहे उसे कम भी हो सकता है लेकिन अभी फिलहाल ऐसा ही लग रहा है तो ये थी इसकी understanding क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये समझ नहीं आ रहा था ये list है क्या ये basically उन बच्चों के बारे में है जोने ने typing test दिया था कितनों ने total थे 77,000 जब आप इनको add करेंगे 14,000, 21,000 यहाँ पर 4,000, यहाँ पर 37,000 यह total रहा है 77,000 उतना ही JKSSB ने फिर बोला थी था उस दिन जब उनने notes निकाली थी कि कितने बच्चों ने qualify किया यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर एक और बात ही वो ये थी कि J.E.Civil वाले जो है उनका भी admit card main website पर आ गया है वो भी आप चेक कर सकते हैं जो भी हमारे candidates है वो J.E.C की preparation कर रहे हैं उनका admit card main website पर आ गया है वो उसको download कर सकते हैं और भी कुछ exams है 21st और 22nd को जो होने थे वो भी post phone हो गये थे उसकी भी notification अभी आ रही थी और उसके बाद में आपको जो important इसमें news है वो मैं ये बोलने जा रहा हूँ कि जो J.E.C.S.P. junior assistant का जो result है वो आप समझे बिलकुल आपके door के पास है क्यों कि अब भी किसी बच्चे ने retweet किया था J.E.C.S.P. वालों को वापस किया था J.E.C.S.P. उन्होंने भी बोला था एक या डेड़ हफता तो वही आएगा फिर मतलब अगर आज तब से लबक तीन दिन हो गए आलमोश तीन या चार दिन तो इन ही एक दो दिन में दो तीन दिन में आपका result आने जा रहा है तो आप उमीद लगा के रख सकते हैं तो ये थे आपके बड़े अपडेट्स इस चनल को सबस्क्राइब करें और शियर करें थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग